पूरी दुनिया में आतंग फिलाने वाले कोरोना वाइरस ने अब भारत में भी कहर मचा रखा है एक के बाद एक कुल 31 मामले सामने आने के बाद इंडिया अब हाई अलर्ट पर है क्यूंकि चीन समेट बाकी पीडित देशों के हालात बताते हैं कि ये जंक बड़ी और मुश्किल होने वाली है अब तक 97 देशों में फैल चुका ये रहसे में वाइरस 3500 लोगों की जान ले चुका है और एक लाग से जादा लोग इसकी चपेट में हैं और ये तादात लगातार बढ़ती जा रही है हाला कि भारत सरकार का दावा है कि कोरोना से लड़ने के लिए उनकी पूरी तयारी है तयारी की बात करें तो सबसे पहले दिमाग में आता है फेस मास्क पूरी तुनिया समेथ भारत में भी मास्क की कमी हो गई है इसको देखते हुए भारत सरकार ने इमेडियेट एफेक्ट से मास्क के एक्सपोर्ट पे बैन लगा दी है 100-500 रूपे में बिकने वाला मास्क 500-700 रूपे तक बिक रहा है और हालात यही रहे तो इसको देखते हुए कीमत और बढ़ने के आसार है क्योंकि खेल सारा demand and supply का है भारत सरकार ने कड़े कदम उठाते हुए कहा कि अगर कोई मास्क की बल्क स्टोर करता पाया गया तो इस पे कानूनी कारवाही की जाएगी मास्क की मारामारी के साथ ही मास्क के effectiveness पर अटकले लग रही है की मास्क effective है की नहीं जरूरत पढ़ने पे कौन सा मास्क खरीदा जाए मास्क किसको पहनना चाहिए जो coronavirus से infected है उसको या फिर जो coronavirus से अबना बचाफ करना चाहता है उसको इन सभी सवालों के डिटेल्स में सिंपल भाशन में जवाब दूँगी बने रहें मेरे साथ वीडियो के एंड तक और आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे आपके सपोर्ट के बीना ये वीडियोस बनाना मुम्किन नहीं है तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ये वाइरस फैलता कैसे है दरदसल कोरोना वाइरस एरबोन वाइरस है यानि कि ये हवा से फैलता है संक्रमित लोगों के खांसने और छीकने से वाइरस दूसरे व्यक्ति के अंदर सांस से जा सकता है दूसरा जरिया ये है कि जब ये वाइरस किसी सर्फेस पर गिरे और उसको हम अपने हाथों से छूले और बिना हाथ दोए अपनी आख, नाख और मूँ के पास उसको ले आएं तो भी ये वाइरस से हम संक्रमित हो सकते हैं इसलिए मैं बार-बार अपनी वीडियो में दोराती हूँ कि आप अपने हाथों को फ्रीक्वेंटली दोएं, अच्छे से कम से कम 20 सेकंड लगा के दोएं या फिर अल्कॉहल बेस हैंड सनिटाइजर यूज़ करें अब सवाल आता है कि क्या हमें मास्क लगाना जरूरी है? देखिए उसके लिए अलग-अलग देशों में सरकारों की अलग-अलग एडवाइस हैं डिपेंडिंग ओन की वहाँ कोरोना वाइरस कितना फैला हुआ है इंडिया में क्योंकि अभी पैनिक सिचुएशन नहीं है तो सबको मास्क लगाने की जरूरत नहीं है घरों में या फिर अपने ओफिस में जहां आप अपने जानने वालों के साथ काम करते हैं और आपके कुलीक्स और आपके बीच में एक मीटर से जादा कर डिस्टन्स रहता है तो फेस मास्क की जरूरत नहीं है लेकिन वो सभी लोग जिनकी दिन पर पब्लिक डिलिंग जादा होती है जैसे कि अगर आप बैंक में काम करते हैं, दुकानदार हैं, ट्रेन बस की कंड़क्टर या टिकेट चेकर है या फिर आप पब्लिक ट्रांस्पोर्ट, मेट्रो ट्रेन या बस से सफर कर रहे हैं तो मास्क पहनना आपके लिए फायदमन्थ हो सकता है क्योंकि ना जाने कौन कोरोना वाइरस से संक्रमित आपके संपर्क में आ जाए और आप भी कोरोना वाइरस से इंफेक्टिट हो जाए इस समय भारत में फैले कोरोना वाइरस को देखते होए मास्क लगाना जरूरी है की नहीं जानने से पहले ये देख लेते हैं कि कितने प्रकार के मास्क होते हैं ऐसे तो बहुत टाइप के मास्क होते हैं सर्जिकल, N-series के N95, 99, 100 R-series के R95, P-series के P95, 100 ये नमबर रिप्रेजेंट करता है कि dust, smoke, bacteria या फिर वाइरस को वो मास्क कितने परसंट तक रोक सकता है इसका सीधा सा मतलब है जितना बड़ा नमबर, उतनी अच्छी रोक थाम और उतना ही महंगा लेकिन वीडियो को छोटा रखने के लिए मास्क के 20 के डिटेल में ना जाकर कोरणा वायरस से रिलेटेड इस समय इस्तमाल हो रहे मास्क की ही बात करूँगी सबसे पहले बात करते हैं सर्जिकल फेस मास्क की देखे एक हाते हैं सिंगल यूज स्टांडर्ड सर्जिकल फेस मास्क जो आपने डॉक्टर्स को पहने हुई देखा होगा ओप्रेशन थेटर्स में या फिर उंगी क्लिनिक्स में। डॉक्टर्स कैसा कहना है कि जो सर्जरिकल फेस मास्क हैं वो कुर्णा वारस के संक्रमन को पूरी प्रोटेक्शन प्रोवाइट नहीं करते। उसका रीजन यह है कि यह मास्क पतले होते हैं और हमारे फेस पर या वाइरस। अगर आप शेप पर ध्यान दे तो इस N95 फेस मास्क की बनावत गुलाई में है। पिछले साल जब दिल्ली में पॉल्यूशन वाली दिक्कत हुई थी तब जादातर N95 फेस मास्क का ही इस्तमाल किया गया था। सर्जिकल फेस मास्क के मुकाबली यह मूटा ह होता है इसमें लेरिंग जादा होती है और फेस पर ग्रिब भी टाइट आती है जिससे वाइरसेज इजली एंटर नहीं कर पाते हैं। अब आते हैं मुद्दे की बात पे इस समय मास्क लगाना जरूरी है के नहीं। इन दोना मास्क की अपनी यूटिलिटीज है डेपेंड करता है कि आपकी रिक्वाइमेंट क्या है। N95 मास्क डेफिनेटली सर्जिकल मास्क से ज्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है क्योंकि इसके अंदर का फिल्टर सिस्ट्रम अच्छा है और देखने में ही पता लग रहा है कि इसकी लेरिंग भी ठिक है। लेकिन N95 म मास्क टाइट और ठिक होने की वज़े से लंबे समय तक पहनना बिल्कुल कमफरेबल नहीं रहता। जिन लोगों को सांस की दिक्कत है उनके लिए तो बिल्कुल ठीक नहीं है इसे इस्तमाल करना। वहीं सर्जरिकल मास्क की वाइरस प्रोटेक्शन कवरें जादा नहीं है पर एक चीज से हमें सेफ रखता है जो कोरोना वाइरस से बचने के लिए बहुत महत्वपून हैं। अगर हम ये मास्क पहनते हैं तो हम अपने हातों को डारेक्ट फेस, नोज, आईस को टच करने से बच जाते हैं। और यहीं अपने आपको इस वाइरस के संक्रमंट से जरूर शेर करें। क्योंकि शेरिंग इस स्केरिंग। एक इंपोर्टन चीज और मैंने अपने चैनल पर पोल यानि की वोटिंग के लिए पोस्ट डाला हुआ है कि क्या मुझे अपने चैनल का नाम चेंज कर लेना चाहिए। आपको क्या लगता है अगर हां तो प्लीज होगा तो गाइज स्टे ट्यून मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में।